Hare Krishna and good morning dear students, आज हमारा GK का पीरेड है, so take out page number 21, जिसका topic है in the kitchen, kitchen में, छीक है, हम इसका पहला पार्ट देखते हैं, Tick the things that belong in the kitchen, मतलब क्या है इसका, यहाँ पर कुछ चीजों के pictures दे रखे हैं, हमें उन्हें अच्छे से देखना है, फिर हमें उन चीजों पर tick करना है, जो kitchen से belong करते हैं, या kitchen में use होते हैं, चीक है, यहाँ पर हमें circles दे रखे हैं, हमें वाँ पर tick करना हैं, तो अब हम पहले picture को देखते हैं, यह क्या चीज है, it is a fried pan, और यह कहाँ use होता है, यह kitchen में use होता है, है ना, तो हमें आपर tick कर देंगे, ओके, then second picture देखते हैं, तो यह हमारा pillow है, pillow kitchen में use नहीं होता है, तो हम यहाँ पर tick नहीं लगाएंगे, ओके, then, फिर हम third picture पर देखेंगे, यह क्या है, हम इसे क्या बोलते हैं, कडाई बोलते हैं, तो यह भी kitchen में use होती है, तो हमने यहाँ पर tick लगा दिया है, then, यहाँ पर हमारे cloths, cloths से, कपड़े kitchen में use नहीं होते हैं, तो यहाँ पर हम tick नहीं लगाएंगे, then, this is a dressing table, और dressing table भी kitchen में use नहीं होती है, then, हम next picture को देखेंगे, तो यह क्या है, mixer grinder, mixer grinder यूज होता है ना, kitchen में, है ना, तो फिर हम यहाँ पर tick लगा देगे, okay, then, हम next picture को देखेंगे, it is a sauce pan, sauce pan kitchen में use होता है, हम यहाँ टिक लगा देगे, okay, then, it is a spoon, spoon भी use होता है, तो हम यहाँ पर भी tick लगा देगे, chair use नहीं होती है, कुछ dish बनाने के लिए, तो हम यहाँ पर tick नहीं लगाएंगे, प्लेट्स यूज होती है, खाना सर्व करने के लिए, तो हम यहाँ पर टिक लगा देंगे, टूथपेस्ट नहीं यूज होता है, तो हम यहाँ टिक नहीं लगाएंगे, ओके, देन हमारे लास्ट फिच्चर को देखते है, प्रेशर कुकर, तो प्रेशर कुकर किचिन में यू होती है, अब हम बी पार्ट की तरफ जाते हैं, विच और दिस वोडियो पैरेंट्स यूज मतलब क्या है, इन में से कौन से चीज़े आपके पैरेंट्स यूज करेंगे, सर्कल दी पिच्चर्स, उनको हमें सर्कल करना है, ओके, यहाँ पर मैंने वर्ड्स के आगे सर्कल कर सकते हैं, हम फर्स देखेंगे, टू टोस्ट ब्रेट, मतलब ब्रेट को सेखना, हम इन दो चीज़ों में से किसे यूज करेंगे, ब्रेट को सेखने के लिए, ब्रेट को टोस्ट करने के लिए, किसे यूज करेंगे, हम टोस्टर को यूज करेंगे ना, तो हमारे पैरेंट् लगा देंगे ठीक है Second है춰 मेख चटनी को कोटनट चटनी बनाने के लिए हम क्या यूस करेंगे डान या फिल्मिक्सर ग्राइंडर क्या यूस करेंगे mixer grinder है ना उसे mix करने के लिए उसे पीसने के लिए हम mixer grinder के यूज़ करेंगे तो हम यहां पस circle लगा देंगे ठीक है then two potatoes potatoes या आलू को छिलने के लिए हम इन दोनों में से कौन से चीज़ को यूज़ करेंगे यह हमारे parents किसे यूज़ करेंगे camera को या फिर पीलर को पीलर को यूज़ करेंगे न तो हम यहां पस circle लगा देंगे to bake a cake थर्मामेटर या फिर microwave बन इन दो नमसे क्या यूज़ होगा केक को बनाने के लिए तो वह microwave यूज़ होगा चीक है तो मैं यहां पर circle लगा देंगे ओके अब हम नेक्स्ट पेज पर जा जिसका heading है work people do मतलब काम जो लोग करते हैं ओके complete sentences choose words from the box यहां पर हमें sentences दे रखे हैं यह अधूरे sentences हैं हमें जिनको complete करना है words के साथ यहां पर कुछ words दे रखे हैं इस box में हमें उनमें से correct words को choose करना है और यहां पर feel करना है ओके तो हम पहले देखते हैं first sentence क्या है हम इन picture को देखते हैं I act in movies I am an कौन है he is an actor I am an actor यह कौन है अमिताब बच्चन यह इंडिया के finest और काफी popular actor एक्टर है कि बहुत सारी movies आई इन्होंने बहुत सारी movies में काम कर रहें तो ही कौन है actor है okay then हम second देखेंगे I play music I am a musician मदलब संगीत कार वो music को प्ले करते हैं she is a musician है ना जो गाना गाते है जो गाना बनाते हैं वो musicians होते हैं चीक है then हम third picture को देखेंगे तो यह क्या दिख रहे हैं यह कुछ बनाते हो दिख रहे हैं तो हम पहले sentence पढ़ते हैं I make status statues I am a sculptor क्या है sculptor मतलब की संगत राश संगत राश मतलब की जो मूर्दिकार होते हैं जो statues बनाते हैं जो मूर्दिया बनाते हैं उन्हें sculptors कहते हैं okay then fourth देखेंगे I look after people's teeth I am a मैं लोगों के दाथ देखता हूं और मैं कौन हूं dentist he is a dentist दाथों के डॉक्टर चीस हम बोलते हैं न वो ते dentist okay fifth है I fly aeroplane I am a मैं aeroplane को उड़ाता हूं और मैं हूं pilot pilot कौन क्या उड़ाते हैं aeroplane चीक है sixth क्या है I take photographs I am a मतलग क्या है मैं photographs या तस्वीरे लेता हूं और मैं कौन हूं photographer photographer क्या लेते है photos click करते है है न ठीक है उनका काम क्या है photos लेना तस्वीरे लेना अब हम देखते है name the place from where a pilot controls the aeroplane मतलब क्या है वो कौन सी जगह है जासे pilot aeroplane को control करते है या फिर उसे चलाते है वो कौन सी जगह होती है उस area को हूं क्या बोलते है उस area को हूं बोलते है cockpit या फिर flight area ठीक है जो की aeroplane के सबसे आगे वाले जो हिस्सा होता है न एरिया महा पर होता है महा सी पाइलेट aeroplane को control करते है छीक है I hope आपको आज के topic समझ में आए होंगे ओके थैंक यू हरे कृष्णा कही चाता है